और अब देखते ही कि आज के इतिहास में क्या लिखा है। बारत की सरकारी रेडियो सेवा यानि की All India Radio को वर्ष 1936 में आज ही के दिन अपना नाम मिला था। इस रेडियो सेवा को पहले ISBS यानि की Indian State Broadcasting Service के नाम से जाना जाता था। वर्ष 1956 से All India Radio को आकाशवानी भी कहा जाने लगा। All India Radio उपर पहला बुलेटन 19 जन्वरी 1936 को ब्राडकास्ट किया गया था। वर्ष 1936 में MV गोपाला स्वामी ने अपने घर में एक प्राइवेट रेडियो स्टेशन के स्थापना की थी और इसे आकाशवानी नाम दिया। इसके बाद वर्ष 1956 में All India Radio द्वारा भी इस नाम का इस्तेमाल किया जाने लगा। वर्ष 1948 में आजी के दिन एयर इंडिया ने पहली बार विदेश के लिए उडान भरे थी। मालाबार प्रिंसेज नाम का विमान मुंबई से एजिप्ट की राजधानी काईरो और स्वीजलेंड के शहर जेनेवा से होते वे लंडन गया था। इस विमान में 40 सीटे थी और इसमें जे आडी टाटा और जामनगर के नवाब आमीर अली खांभीष्ट सवार थी। मुंबई से लंडन पहुँचने में इस विमान को 24 घंटे लगे थी हाला कि अब सिर्फ 10 घंटों में ये दूरी तै हो जाती है। वर्ल्ड वाइड वेब की शुरुआत करने वाले प्रिटिश कंप्यूटर साइंटिस्सर टिम बर्नस ली का जन्म वर्ष 1955 में आज ही के दिल हुआ था। इंटरनेट के आधुनिक स्वरूप को इजात करने का श्रे टिम बर्नस ली को ही दिया जाता है। अगर चाहते तो अपने अविशकार के दंपर बहुत सारा पैसा कमा सकते थे लेकिन उन्होंने सब के बारे में सोचा और इंटरनेट का विकास दुनिया को जोडने वाले एक मजबूत धागे की तरह है। और आज वर्ल्ड ओशियंस डे है। पूरी दुनिया के महासागरों और उसमें मिले प्राकिर्तिक संसाध्रों के बचाओं के लिए सही प्रास्ट ने वर्ष 2008 में इस दिन को आधिकारिक तौर पर महासागरों को समर्पित कर दिया था। इस वर्ष वर्ल्ड ओशियंडे का विशे है प्लैनेट्स ओशन दा टाइज और चेंजिंग। झीनिर्स